Hello friends, myself doctor Sunil Tanwar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, जो सीरीज ऑफ टॉक है राइनोप्लास्टी के रिगार्डिंग, आज हम जानेंगे क्या है नोज की डिफरेंट विकृतियाँ, नो अबाउट नोज डिफॉर्मिटीज़। पर दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गए बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले अनेक रिगार्डिंग हेल्थ के उपयोगी वीडियोज आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों, बहुत सारे जो पेशेंट हैं वो ये पहचान नहीं पाते कि उनके नोज़ को क्या डिफॉर्मिटी है। दोस्तों, आज हम ब्रीफ में ये जानेंगे कि नोज़ की कौन-कौन सी डिफॉर्मिटी है। दोस्तों, जैसा पहले के वीडियो में हमने देखा नाक की जो लेंथ होती है, दोस्तों जो लेंथ है वो रेडिक्स से लेके टिप पे है। ये जो आइडियल लेंथ है वो करीब थ्री टू जो फोर सेंटीमीटर जो नाक की जो लेंथ है। दोस्तों, अगर ये लेंथ इससे कम है वो शॉर्ट नोज होता है और इससे लंबी है तो वो लॉन्ग नोज होता है। ऐसे ही दोस्तों रिगार्डिंग जो नाक की चौड़ाई है उसके रिगार्डिंग भी जो है नोज़ की डिफॉर्मिटी होती है। आइडियली ये जो नोज़ की जो है, जो विड्थ है हमारी, जो वो आइडियली विड्थ जो है वो हमारी जो ये एला बेस है उससे टू थर्ड से ज़्यादा यानी एट्टी परसेंट से ज़्यादा है तो वो नोज ओवर वाइड और ब्रॉड नोज होता है, जिसको हम चौड़ा नाक बोलते हैं। ऐसे ही दोस्तों आइडियली जो हमारा टिप है, आइडियली जो टिप की जो विड्थ है, ये जो हमारे टिप डिफाइनिंग पॉइंट्स होते हैं उनके बीच की जो डिस्टेंस है वो ये हमारे जो होठ के ऊपर जो ये गैप होता है जिसको हम फिल्ट्रम बोलते हैं, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट उससे बराबर होना चाहिए। अगर इससे बड़ा है तो ये है ब्रॉड टिप। एंड टिप जो है वो यूजुअली नॉर्मली ट्रायंगुलर टिप होना चाहिए। दोस्तों आइडियली जो हमारा नोज है वो दैट शुड बी स्ट्रेट, यानी दो नोज को जो हमारा जो नोज का जो ये लेंथ है, ये नोज को हमारा जो फेस है इसको को दो इक्वल सिमेट्रिकल पार्ट में डिवाइड करता है। दोस्तों ये जो नोज का जो ऊपर का जो पार्ट है वो मिड लाइन पे नहीं होके और वो जो नोज है वो एक तरफ है जिसको हम डेविएटेड नोज बोलते हैं। वो डेविएटेड नोज दोस्तों वो स्ट्रेट भी हो सकता है, वो सी शेप या एस शेप भी हो सकता है। दोस्तों अगर ये सी शेप या एस शेप में होता है तो हम उसको क्रुकड नोज बोलते हैं। तो ये है बेसिकली जो है नोज की जो लेंथ के रिगार्डिंग डिफॉर्मिटी, विड्थ के रिगार्डिंग डिफॉर्मिटी हमने जाना। दोस्तों टिप के रिगार्डिंग भी बहुत बार कुछ पेशेंट्स को डिफॉर्मिटी होती है। जो हमारा नेजोलेबियल एंगल है, यानी हमारा नोज और हमारा जो ये लिप के बीच का जो एंगल है दोस्तों, जैसे पिछले वीडियो में हमने देखा फीमेल में ये यूजुअली 90 टू 95 डिग्री होना चाहिए और मेल में ये करीब 95 से 105 एंगल डिग्री एंगल होना चाहिए। दोस्तों अगर ये एंगल इससे कम है यानी नोज यूं है, that is a droopy nose, जो नोज है वो ड्रूपी नोज होता है। दोस्तों इसके अलावा अगर ये नोज का जो एंगल है बहुत ज़्यादा है, लाइक ये बहुत ऊपर है, तो ओवर रोटेट नोज जिसको हम पिग्गी नोज भी बोलते हैं।
इसके अलावा दोस्तों नोज़ की जो हाइट के रिगार्डिंग भी बहुत बार जो है वो पेशेंट के अंदर डिफॉर्मिटी है। जैसे आइडियली अगर हम नोज़ की हाइट देखते हैं तो हमने देखा कि जो हमारा लेंथ है नोज़ की उससे हाफ से थोड़ा ज़्यादा, करीब करीब point six zero to sixty five percent करीब होना चाहिए। यानी अगर हम सेंटीमीटर में डिस्कस करें तो डेढ़ से दो सेंटीमीटर हमारा नोज़ हमारे फेस से क्या है उठा हुआ होना चाहिए। दोस्तों अगर ये इससे कम है या ज़्यादा है तो भी डिफॉर्मिटी, अगर हमारा इससे कम है, बहुत बार ये ये नोज़ यूँ चिपका होता है, that is the flat nose, यानी that is a droopy tip या फ्लैट टिप। और दोस्तों अगर ये नोज़ जो है बहुत ज़्यादा बाहर निकला हुआ होता है उसको हम ओवर प्रोजेक्टेड नोज़ भी बोलते हैं। तो that is the over projected और अंडर प्रोजेक्टेड नोज भी बेसिकली। बहुत बार नोज के टिप की बहुत सारी अदर डिफॉर्मिटीज़ भी होती हैं, तो जो डिफॉर्मिटी होती हैं उसके अकॉर्डिंग उनका जो है वो डिफरेंट नेम होता है। दोस्तों बहुत बार क्या है, हमारा जो नोज़ बिल्कुल ठीक होता है, हमारी जो लेंथ भी ठीक होती है, हमारी नोज़ की हाइट भी ठीक होती है, बट बहुत बार जब हम यूँ देखते हैं तो हमारे नोज़ के बीच के अंदर हमारी ये जो यहाँ पे एक तरफ हड्डी निकली हुई होती है, जो हम यूँ पिक लेते हैं या सेल्फी लेते हैं या कोई दूसरा आदमी भी हमारे को बोलता है, तो दोस्तों इसको जो हम बोलते हैं वो कॉडल सेप्टम डेविएशन होता है, सी एस डी यानी caudal part of the septum, यानी हमारा जो नाक के बीच में एक जो पार्टीशन होता है जिसको हम सेप्टम बोलते हैं, ये सेप्टम आइडियली जो हमारा ये कोलुमेला जो नाक का पार्ट होता है इसके पीछे होना चाहिए। सो, अगर ये इसके पीछे नहीं हो कि वो एक तरफ डेविएटेड है तो उसको हम सी एस डी यानी कोलुमेला सेप्टल डेविएशन भी दोस्तों बोलते हैं। दोस्तों अगर किसी को उसका जो एंटायर नोज ठीक है और उसका कोलुमेला सेप्टल डेविएशन है तो दोस्तों वो जो एक तरफ का जो हमारा जो नोस्टिल है उसमें जो एयर एंट्री है उसको ब्लॉक करता है। तो जो दोस्तों ये जो विकृतियां हैं जो डिफरेंट डिफरेंट नोज की, इनके कारण जो है बहुत बार पेशेंट को खाली उसके लुक में प्रॉब्लम होती है, उसको ब्रीदिंग में प्रॉब्लम नहीं होती, तो उसको कॉस्मेटिक राइनोप्लास्टी के माध्यम से ठीक किया जाता है। दोस्तों बहुत बार जो विकृति होती है, अमूमन जो ऐसी विकृति जो नोज डेविएटेड हैं, जो एस या सी सेप्ट हैं या कोलुमेला सेप्टम डेविएशन है, दोस्तों ये जो विकृतियां हैं वो पेशेंट को लुक और उसकी ब्रीदिंग दोनों में प्रॉब्लम करते हैं, तो उसको सेप्टोराइनोप्लास्टी के माध्यम से जो है वो ठीक किया जाता है। सो दोस्तों ये है नोज के रिगार्डिंग जो है बहुत सारी। इसमें दोस्तों एक बड़ी कॉमन जो है अपने इंडियन नोजेज में एक डिफॉर्मिटी और कि हमारा जो ऊपर का नोज का जो डोर्सम है, अगर हम एक लाइन ड्रॉ करते हैं रेडिक्स यानी जो फोरहेड और नोज के बीच का जो जंक्शन है वहाँ से टिप तक का, तो दोस्तों इसमें ये जो लाइन से जो हमारा डोर्सम है वो इससे बहुत ज़्यादा ऊपर या अंदर नहीं होना चाहिए। अगर बहुत ज़्यादा ऊपर है तो उसको हम हम्प नोज बोलते हैं, बम्प नोज बोलते हैं।
और दोस्तों अगर इससे बहुत ज़्यादा नीचे है तो उसको हम स्कूप्ड और सैडल नोज भी बोलते हैं। तो दोस्तों ये डिफरेंट टाइप की नेजल डिफॉर्मिटी है जो कॉस्मेटिक, फंक्शनल और कॉस्मेटिक और फंक्शनल दोनों प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं। सो दोस्तों I hope this information is useful for you. You can share this information to your friends and family. Myself Dr. Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. Regarding दोस्तों आपको इसमें से कोई भी विकृति से रिलेटेड कोई सवाल है आप मेरे को कमेंट बॉक्स पे डाल सकते हैं, उसका जो भी उचित रिप्लाई है definitely I will reply you. And next more videos में दोस्तों मिलेंगे राइनोप्लास्टी की कैसे जो है डिफरेंट डिफरेंट इन विकृतियों को जो है हम कैसे इसको जो है वो राइनोप्लास्टी के माध्यम से ठीक करके एक हम सुंदर नोज बना सकते हैं। Thank you.